ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, मैं शिविका आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiv Nandini Shivika में हार्दिक स्वागत करती हूँ। मंगल ग्रह 3 अक्टूबर 2023 को तुला राशि में ट्रांजिट कर चुके हैं दोस्तों। केतु ग्रह जहां पर पहले से ही विराजमान थे, इसलिए सबसे पहले उनकी युति मंगल के साथ होगी, जिसके बाद 18 अक्टूबर को सूर्य अपने नीच तथा तुला राशि में ट्रांजिट करेंगे, यानी कि मंगल केतु जहां पर विराजमान रहेंगे वहां पर सूर्य 18 अक्टूबर को आएंगे, जिसके बाद 19 अक्टूबर को बुध ग्रह का गोचर होगा। कहां पर? तुला राशि में, जहां पर मंगल, सूर्य और केतु ऑलरेडी विराजमान थे। 19 अक्टूबर को वहां पर बुध ग्रह भी ट्रांजिट कर जाएंगे। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं कि बुध ग्रह जो है ना, यहाँ पर मंगल, सूर्य और केतु के साथ विराजमान होने के बावजूद भी वो न्यूट्रल रहेंगे। लेकिन बाकी जो तीन ग्रह बचते हैं, मंगल, सूर्य और केतु, ये तीनों अपने पावर में तुला राशि में विराजमान रहेंगे। इससे चार राशियों की किस्मत चमकने वाली है दोस्तों। जी हाँ, पहली राशि है singh rashi. जी हाँ, मंगल और केतु की युति से singh rashi वालों को काफी ज्यादा लाभ होने वाला है। इनमें आत्मविश्वास और साहस का संचार होगा और पूर्व में किए गए निवेश, इन्वेस्टमेंट से इन्हें लाभ होगा। कारोबार में मुनाफा कमाने में सफलता मिलेगी, नौकरी और करियर में भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा, साथ ही इनकम के सोर्स में बढ़ोतरी होगी। दूसरी राशि है kanya rashi. इनकी जो परेशानियां थी अब से दूर होने लगेंगी। जी हाँ, अटके कार्य भाग्य के कारण पुण्य होंगे, अचानक से धन लाभ होगा इनका। भूमि या फिर भवन खरीदने के योग बन रहे हैं कन्या राशि वालों के लिए, तो ये भूमि या फिर भवन खरीद सकते हैं। लेखन या फिर संचार से जुड़े लोगों को किस्मत का साथ मिलेगा, जिसके चलते बेहतर उन्नति होती दिखेगी कन्या राशि वालों की। हालांकि व्यापार में मुनाफा भी इनकी दुगनी हो सकती है। तीसरी राशि है dhanu rashi. दोस्तों, मंगल और केतु की युति से इन्हें बड़ा आर्थिक लाभ होने वाला है। भौतिक सुख सुविधाओं का विस्तार होगा, खर्च करने के बावजूद धन की बचत कर पाएंगे ये काफी आसानी से। हालांकि व्यापारियों को कोई बड़ा अवसर हाथ लग सकता है। इसके अलावा नौकरी पेशा लोगों का प्रमोशन या फिर वेतन वृद्धि के योग भी बनते हैं, तो ये चीज उनकी हो सकती है, प्रमोशन मिल सकती है या फिर उनकी सैलरी जो है वो बढ़ सकती है। चौथी राशि है मकर राशि। जी हाँ दोस्तों, मकर राशि के लिए मंगल और केतु की युति से नौकरी में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, इन्हें अच्छे अपॉर्चुनिटीज, अच्छे स्कोप इनके लाइफ में आएंगे। परिवार का साथ इन्हें उन्नति प्रदान करेगा, अटके कार्य इनके पुण्य होते चले जाएंगे, पारिवारिक जीवन खुशहाल रहेगा तथा नई प्रॉपर्टी या फिर वाहन भी ये खरीद सकते हैं। कौन? मकर राशि वाले। हालांकि जो मकर राशि वाले बिजनेस के फील्ड में है वो मनचाहा परिणाम प्राप्त कर पाएंगे 3 अक्टूबर के बाद से, क्योंकि ग्रहों की जो संयोग है ना दोस्तों, वो बन ही कुछ ऐसे रही है जिस संयोग के बनने से इन चार राशियों की किस्मत ही चमक जाएगी अब।